The number of electrons involved in the reduction of permanganate to manganese oxide in acidic medium is. Now guys, इसमें है ना एक चीज मैं आपको और बताता हूँ साइड बाय साइड, क्योंकि ये थोड़ा सा है ना क्वेश्चन को इन्होंने चेंज कर दिया ताकि बच्चे कंफ्यूज हो जाए। देखिए जनरली जब ये क्वेश्चन पूछते हैं ना कि एसिडिक मीडियम में permanganate आयन में क्या होगा या फेंटली या न्यूट्रल अल्कलाइन मीडियम में क्या होगा, उसमें देखिए आइडियली ये रिएक्शन बनती है कि जो एसिडिक मीडियम है उसमें जैसे permanganate आयन है एम एन ओ फोर नेगेटिव, ठीक है, वो कन्वर्ट होता है एम एन टू प्लस में। ध्यान देखना अभी पहले मैं क्या कह रहा हूँ। और जो न्यूट्रल या फेंटली एल्कलाइन मीडियम है उसमें जनरली कन्वर्ट होता है M N O four negative M N O two में। लेकिन इन्होंने क्वेश्चन में क्या है कि एसिडिक मीडियम में permanganate कन्वर्ट हो गया एम एन ओ टू में, तो ये कोई भी रिएक्शन हो सकती है। लेकिन जनरली अगर ये रिएक्शन इस तरह से स्पेसिफिकली ना दे तो आप यही मान के चलें कि एसिडिक मीडियम में ये रिएक्शन होगी और न्यूट्रल और फेंटली अल्कलाइन मीडियम में ये रिएक्शन होगी। मतलब प्लस सेवन से प्लस टू में जा रहा है, यानी इसमें कितना हो गया प्लस फाइव इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर, और इसमें क्या है प्लस सेवन से प्लस फोर में जा रहा है, यानी इसमें प्लस थ्री का ऑक्सीडेशन स्टेट का अंतर, यानी थ्री इलेक्ट्रॉन, ठीक है। देखिए कायदे से तो आपको अब कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं, बस एसिडिक मीडियम इन्होंने चेंज कर दिया, एसिडिक के बजाय न्यूट्रल अल्कलाइन मीडियम रख देते तो ज्यादा बेटर रहता है, क्योंकि ये plus seven to plus four हो रहा है, प्लस थ्री यानी थ्री इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहा है, करेक्ट। लेकिन वैसे अगर ये मीडियम ना देते तो आप इस तरह से M N permanganate to manganese oxide medium पूछते तो न्यूट्रल या फेंटली अल्कलाइन मीडियम बोलते आप, ठीक है, और थ्री इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो गया। लेकिन क्योंकि इन्होंने एसिडिक मीडियम में बता दिया तो लेट जस्ट सी कि क्या रिएक्शन इनकी बनी होगी। बस आपको रिडॉक्स रिएक्शन है तो बैलेंस कर लेना आप। तो इन्होंने कहा है कि M N O four negative convert हो रहा है एम एन ओ टू में इन एसिडिक मीडियम, यानी एच आयंस प्रेजेंट होने चाहिए। सो जब आप इसको बैलेंस करोगे तो रिएक्शन क्या बन जाती है कि M N O four negative plus four H positive plus three electrons और M N O two plus two H two, ठीक है। तो ये रिएक्शन बेसिकली हो रही है इसमें, तो इसमें भी थ्री इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है। तो आप ऐसे इसको बैलेंस आउट करके भी निकाल सकते हो। अदरवाइज जो मैंने आपको फेंटली अल्कलाइन मीडियम वाला बताया था उसको आप, उसमें तो आपको मैं डायरेक्ट बता ही रहा था, तो वहां से भी ऐसे कर सकते हो कि एम एन ओ फोर नेगेटिव अगर एम एन ओ टू में कन्वर्ट करता है तो थ्री इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो। सो आई होप आपको गाइज क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, और इसमें अगर थोड़ा सा टिल्ट भी हुआ कि वो भी समझ में आ गया होगा। सो फिलहाल इसमें करेक्ट आंसर क्या हो गया, थ्री इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा।